नमस्कार, Amar Ujala.com पर आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं आदर्श झा और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा शो खबरों के खिलाड़ी। बात होगी संविधान के जरिए सियासत करने वाले INDIA गठबंधन की, जहां पर थोड़ी अफरा तफरी मची हुई इस वक्त दिख रही है, खास करके नेतृत्व को लेकर। पूर्णिमा जी, चर्चा की शुरुआत मैं आपको करूंगा। विपक्ष में ही वो एकजुटता नहीं दिख रही है। कभी ममता बनर्जी का नाम आ जाता है INDIA गठबंधन को लेकर, कभी अखिलेश यादव का नाम आ जाता है, कभी किसी का नाम चलने लगता है। तो ये मौका, मैं दोनों बातों को जोड़ रहा हूँ, एक तो उनके अंदर की जो बात है वो भी, और दूसरा ये मौका एक तरीके से अभी राहुल गांधी को सबसे बड़ा नेता विपक्ष का माना जा रहा है, उनके लिए भी बड़ा मौका होगा किस तरीके से कंस्ट्रक्टिव चीज़ों को लेकर, जैसे हमारे सभी मेहमान कह रहे हैं कि जिस दिशा में बहस जानी चाहिए, क्या उस दिशा में बहस वो लेकर जाएंगे और ये दिखाएंगे कि वाकई विपक्ष का वो आइडियल चेहरा है जो होना चाहिए।
देखिए आदर्श जी, ये तो एक सच्चाई है कि विपक्ष की एकजुटता सिर्फ लोकसभा इलेक्शन के लिए थी, इफेक्टिव थी, और उसके बाद हमें पता था कि हर पार्टी की अपनी राजनीति है, क्योंकि उनकी स्टेट बेस्ड अपने पॉलिटिक्स है और उसके हिसाब से उनका व्यवहार होगा, आचरण होगा। और लोकसभा इलेक्शन के बाद ये जो एकजुटता उस वक्त दिखाई दी थी वो उस रूप में दिखाई नहीं देगी। लेकिन इसके लिए विपक्ष को कोसना भी कोई मतलब बुद्धिमानी नहीं होगी, क्योंकि वो प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स अभी आज की डेट में जो दिख रहा है वो प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स है। अब ममता जी तो नाम के लिए सिर्फ इंडिया ब्लॉक का हिस्सा थी, उन्होंने ना किसी के लिए कैंपेन किया, ना कोई दूसरा उनके स्टेट में कैंपेन करने गया, या अरविंद केजरीवाल वो भी नाम के लिए इस ब्लॉक का हिस्सा थे, क्योंकि वो कांग्रेस के खिलाफ पंजाब में उन्होंने कैंडिडेट दिए हुए थे। दिल्ली में तो चलिए उनकी आपस में थोड़ी थी अंडरस्टैंडिंग, सीटों का बंटवारा भी हुआ था, लेकिन पंजाब में तो नहीं हुआ था। तो वो जो एकजुटता थी वो सिर्फ एक मकसद से थी कि BJP के खिलाफ एक कॉमन कैंडिडेट हो जाए, बस उतने भर का उसका लिमिटेड यूज था, यूटिलिटी थी, और वो यूटिलिटी खत्म हुई तो वो एकजुटता भी खत्म हो गई। इसलिए अच्छा, जो नेता हैं हर किसी की अपनी महत्वाकांक्षाएं हैं, एस्पिरेशंस हैं। हमें पता था कि लोकसभा इलेक्शन के बाद हर कोई फिर अपना अपना मसल फ्लेक्सिंग करेगा और अपने आप को इस ब्लॉक का नेता बनाने की, एस्टैब्लिश करने की कोशिश करेगा। तो वो चीज़ दिखाई दे रहा है और उसमें हमें बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित होने की ज़रूरत नहीं है। जब भी विपक्ष एक साथ आया है हमने इस तरह की खींचतान, इस तरह के आपस के मतभेद, मनमुटाव देखे हैं। लेकिन उसको हम एक मुद्दा बना के अगर कहें कि सारा विपक्ष बिल्कुल आचरणहीन हो गया है तो वो भी सही नहीं है। विपक्ष ने जो बातें उठाई, जयदीप सर ने या अभी अवधेश जी ने भी कहा कि ये बिल्कुल बहस बिल्कुल बेकार है, बिल्कुल बेमानी है, इसको दूसरे तरीके से उसको किया जाना चाहिए था। लेकिन आप ये बताइए, आज की पीढ़ी को ये समझाना कि क्यों संभल जरूरी है, चर्चा उस पर जरूरी है, या क्यों अडानी पे चर्चा जरूरी है। भाई संविधान जिस इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी की बात करता है, जब देश के रिसोर्सेज टॉप 3% के हाथ में सिमट जाएंगे तो वो इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी कहाँ मिल पाएगी? आज के जो हमारे युवा हैं उनको अवसर की समानता, उनको नौकरियों में अवसर की समानता, व्यापार में अवसर की समानता कहाँ मिलेगी? तो उनको ये समझाना जरूरी है कि इस तरह के अडानी सिर्फ एक एग्जाम्पल है, अगर उसके माध्यम से विपक्ष देश को समझाना चाह रहा है कि लिमिटेड रिसोर्सेज जो हैं वो इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए, तो उसका उदाहरण अडानी का देते हुए वो समझाते हैं तो वो बेमानी नहीं है।
ठीक है,
संभल पे आप कह रहे हैं कि वो भी एक बेमानी बहस हो रही है, संभल कैसे बेमानी बहस हो रही है? Equal opportunity to religion and worship हमारा संविधान हमें देता है ना, तो हम उसको कैसे नहीं प्रोटेक्ट करेंगे, हम उस पर कैसे अटैक होगा तो उसको बर्दाश्त करेंगे? ये आज की जनरेशन को समझाने के लिए संभल का एग्जाम्पल या फॉर that matter जो भी इस तरह के चारों तरफ से आवाज़ें उठ रही हैं वो एग्जाम्पल देना ज़रूरी है, ताकि वो समझें कि जो संविधान में लिखा गया है वो इन मुद्दों में कैसे वायोलेट हो रहा है। तो मुझे लगता है कि विपक्ष की एकजुटता सिर्फ एक जो हमने देखा उस समय लोकसभा इलेक्शन में, अब वो रूप दिखाई नहीं देगा, लेकिन जब सरकार को घेरने की बात आती है तो ये अच्छी बात है कि विपक्ष एक साथ इकट्ठा होकर सरकार को कटघरे में खड़ा करने में सक्षम हो रहा है, जो कि एक 5 साल की ये लोकसभा है और जो होता हमें हर सेशन में दिखाई देगा। और ठीक है, ये एक डेमोक्रेसी में अच्छी हेल्दी ट्रेंड है, इसमें कोई मतलब ऑब्जेक्शन नहीं होना चाहिए।
देखिए, जो कुछ दिखाई पड़ रहा है संविधान सभा, मतलब जो कल जिस तरह से बातें की गई, उसके पहले से जो संभल का मामला हो, अडानी का मामला हो, जो विपक्ष में एक दरारें दिखाई पड़ रही हैं वो बड़ी स्वाभाविक है। देखिए, हमारे यहाँ मूल रूप से अगर आप देखेंगे, तो हमारे यहाँ नहीं पूरी दुनिया में जो विचारधारा के स्तर पर हम लोग क्या होता है, व्यक्तियों के स्तर पर पार्टियों को सोचने लगते हैं, विचारधारा के स्तर पर हमेशा से रहा है कि दो राष्ट्रीय पार्टियां होती हैं, मोटे तौर पर एक दक्षिणपंथी एक वामपंथी कह लीजिए या सोशल डेमोक्रेट कह लीजिए, जिसका कांग्रेस ने बहुत समय तक और सीपीएम ने उसका साथ दिया वो थी। ये दो धाराएं होती हैं। और तीसरा जो होता है वो क्षेत्रीय ताकतें। चूंकि क्षेत्रीय ताकतें जैसे बंगाल से बिहार में, यानी आरजेडी का टीएमसी से कोई क्लैश नहीं है, ऐसे ही एसपी का कोई तमिलनाडु से कोई क्लैश नहीं है।
कोई क्लैश नहीं है।
तो जो क्षेत्रीय दल हैं इनका आपस में, चूंकि एक स्टेट में वो होते हैं, इनके इंटरेस्ट आपस में क्लैश नहीं करते, इसलिए जो थर्ड फ्रंट आप उसको कह लीजिए, क्षेत्रीय ताकतें, वो हमेशा से तीन ताकतें रही हैं। जो दो राष्ट्रीय ताकतें होती हैं उनके साथ ये क्षेत्रीय ताकतें कुछ जुड़ती रही हैं और कुछ अलग अलग होकर के बनती हैं। तो आज भी अगर आप देखेंगे कि वो स्वरूप वही है।
ठीक है,
एक कोशिश की गई थी इंडिया अलायंस की, मैंने बहुत पहले कहा था आपके शो में जब से शुरू हुआ था, मैंने कहा यह एक कंसेप्ट है, ये दीवार या बिल्डिंग इमारत अभी बनी नहीं है तो उसमें दरार कहाँ से होगी। ना कोई कॉमन मिनिमम प्रोग्राम था, ना कोई उसका अध्यक्ष था, तो एक आधी अधूरी चीज एक कल्पना की थी, वो अब आपको कल्पना के रूप में ही बिखरती हुई दिख रही है।
ठीक है। विनोद सर, आपके पास मैं आ रहा हूं क्योंकि देखिए लगातार इंतजार हो रहा था प्रियंका गांधी को लेकर। बहुत सालों से राजनीति में चर्चा रही कि राजनीति में आए, सत्ता में आए, लोकसभा में आए। अब वो संसद में थी, कल पहला भाषण, मौका भी बहुत अच्छा था, संविधान पर बहस हो रही थी, उनके भाषण को लेकर के भी बहुत सारी बातें हो रही है। मैं सीधे तौर पर जानना चाहूंगा कैसे उनके भाषण को देख रहे हैं, पूरा जो उनका भाषण था, तमाम मुद्दों को भी उन्होंने छुआ, अपनी बात भी कही।
नहीं, मुझे लगा प्रियंका गांधी, मैं तो पहले भी कह चुका हूँ अपनी इसी राउंड में कि प्रियंका गांधी का भाषण काफ़ी संतुलित था। अपनी बात उन्होंने कही बिना उत्तेजना के और बिना किसी प्रोवोकेशन के। शायद राहुल गांधी ने टिप्पणी भी की मेरे मेड स्पीच से प्रियंका की स्पीच बहुत अच्छी थी, तो चलो कम से कम उनको राहुल गांधी इस तरह उत्तेजित होकर बोलते हैं, उसकी तुलना में प्रियंका बहुत संतुलित होकर बोली। उन्होंने कटाक्ष भी किए सत्ता पक्ष पर, लेकिन उस कटाक्ष में भी मतलब कोई शत्रुता का भाव नहीं था, मर्यादा के साथ कटाक्ष किए।
हाँ,
तो उस दृष्टि से उन्होंने वो सारे मुद्दे उठाए जो कांग्रेस पार्टी के मुद्दे हैं, उन्होंने उठाए। उस दृष्टि से उनका भाषण पहला भाषण था संसद के अंदर, अच्छा हुआ और विपक्ष ने भी उसमें एक तरह से सही तरीके से रिस्पॉन्ड किया। बीच में थोड़ा शोर शराबा होता रहा, लेकिन उनको बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब भी नहीं किया विपक्ष ने। तो उस दृष्टि से तो ठीक था। मैं इस पर जो अभी विपक्ष की एकता की जो बात थी, देखिए राजनीतिक दलों की एकता हमेशा सत्ता के लिए होती है। आज आप एनडीए को बीजेपी सत्ता से उतार दीजिए, फिर देखिए कितनी एकता रह पाती है। भाई ये अगर लोकसभा चुनाव में विपक्ष की सरकार बन जाती इंडिया गठबंधन की, तो भी झगड़े होते उनके, लेकिन वो एकता बनी रहती, क्योंकि सत्ता वो चुंबक है जो राजनीतिक दलों को एक रखता है। यही वजह है कि नीतीश कुमार जो है जनता दल यू 4 बार इधर से उधर जाकर के भी सत्ता के साथ, वो सत्ता उनको लालू यादव के साथ मिले या बीजेपी के साथ जाके मिले।
हाँ, या बीजेपी के साथ।
मायावती के साथ उत्तर प्रदेश में 3 बार बीजेपी जो है गठबंधन करती है सत्ता के लिए। तो ये जो इंडिया गठबंधन के साथ भी यही है। आज जो तमिलनाडु में या झारखंड में अगर एकजुट हैं तो सरकार है वहां पर डीएमके के साथ, उसके साथ। समस्या ये है कि चूंकि जैसा कि रामगोपाल जी ने भी कहा या पूर्णिमा जी ने कहा कि लोकसभा चुनाव के लिए गठबंधन बना था एक वो, और ये भी सही है, ये कमी है इंडिया गठबंधन की, ना तो वो अपना नेता चुन पाए, ना वो कोई कॉमन सेक्रेटरी। जो कमेटियां बनी थी मुंबई के बैठक के बाद उन कमेटियों की एक भी बैठक नहीं हुई, लोकसभा चुनाव के बाद INDIA गठबंधन की एक भी बैठक नहीं हुई।
बैठक नहीं हुई।
तो ये सब कमियां तो हैं। हरियाणा और महाराष्ट्र के चुनाव, जो महाराष्ट्र का चुनाव तो एमवीए ने लड़ा INDIA गठबंधन की तरह, झारखंड का लड़ा, लेकिन हरियाणा में तो बिल्कुल कांग्रेस पार्टी ने चुनाव लड़ा, कहीं से INDIA गठबंधन नहीं दिखाई पड़ा। अरविंद केजरीवाल अलग लड़े।
अलग लड़े।
अब जम्मू कश्मीर में वो INDIA गठबंधन नाम का था, लेकिन कांग्रेस ने जिस तरह से ये प्रचार में जो है जितना कमजोरी दिखाई वो सब सामने है। तो वो दिक्कतें तो हैं, लेकिन इसमें एक और फैक्टर है जो अभी किसी ने कहा, शायद रामगोपाल जी ने कहा कि राजनीतिक दल जो क्षेत्रीय दल हैं उनकी अपने अपने कंपल्शंस हैं। जैसे आरजेडी अब बिहार का चुनाव उसको दिखाई पड़ रहा है तो उसको कांग्रेस को दबाव में लेना है कि सीटें कम से कम देनी है। कांग्रेस ज़्यादा सीटें मांगेगी क्योंकि लोकसभा चुनाव में तो दोनों का बराबर है, 4 सीटें वो जीते, 3 सीटें कांग्रेस जीती है, और पप्पू यादव मिला लीजिए 4 और 4 हो गए, परफॉर्मेंस लगभग बराबर है।
हाँ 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 हाँ
और वो कितनी सीटें लड़े थे, ये कितनी लड़े थे, तो उस दृष्टि से कांग्रेस कहेगी सीमांचल में हमको ज़्यादा सीटें दीजिए, तो अभी से उसको दबाव में ले लो। ममता जी इसलिए दबाव में ले रही है कि उनको पश्चिम बंगाल में दिखाना है सबसे बड़े देश के नेता हम हैं, वो ताकि आगे चुनाव में उनको फायदा मिले।
हमें
शरद पवार और उद्धव ठाकरे अपनी जो पूरी हार हुई है महाविकास आघाड़ी की, उसका ठीका कांग्रेस से फोड़ना चाहते हैं। अखिलेश यादव 2027 देख रहे हैं, उनको लग रहा है कि आगे कांग्रेस को दबाव में अभी से रखो ताकि जब समझौते में सीटें कम से कम हमको देनी पड़े। तो ये सारे इनके व्यक्तिगत अपने पर्सनल कारण हैं, इसलिए जो है ये सब शोर उठते रहेंगे। और INDIA गठबंधन जैसा है, अब एनडीए का कौन सा कॉमन मिनिमम प्रोग्राम है, कौन सा वहाँ अध्यक्ष है, कौन सा वहाँ संयोजक है, सत्ता है, मोदी जी की लोकप्रियता है, इसलिए एनडीए चल रहा है।
ठीक है।
बाकी वहाँ क्या जेडीयू और टीडीपी और चिराग पासवान और अनुप्रिया पटेल ये जाति जनगणना की बात करते हैं और बीजेपी नहीं करती, तो वहाँ भी तमाम तरह के मतभेद हैं, लेकिन सत्ता जब तक रहेगी तब तक वो साथ रहेंगे।
ठीक है, देखिए सत्ता असली मकसद है और जाहिर सी बात है उसी के लिए तो राजनीति हो रही है। राकेश सर, संविधान को लेकर बहस हो गई, लेकिन INDIA गठबंधन पर जो बात विनोद जी कह रहे हैं और जो चर्चा लगातार इंडिया को लेकर हम लोग करते रहे हैं पहले भी, अभी विपक्ष खास करके संविधान पे जो चर्चा हो रही है उसमें उस तरीके की एकजुटता जो दिख रही है वो आगे भी रह पाएगी, इसको लेकर के भी तमाम सवाल उठ रहे हैं, नेतृत्व को लेकर तमाम सवाल उठ रहे हैं। अब तो आगे फिर लगातार कई चुनाव और आने वाले हैं, तो एक बार फिर सारा पूरा सिस्टम ब्रेक होगा, फिर नया सिस्टम क्रिएट होगा, ये इसी तरीके से राजनीति चलेगी या विपक्ष वो मजबूती दिखा पाएगा जो लोकसभा में शायद दिखा पाया था, जिसका दावा वो करता रहा है?
देखिए, विपक्ष ना तो संसद में एक दिख रहा ना सड़क पे। संभल पे जब अखिलेश जी बोलते हैं अंदर तो कांग्रेस बाहर खड़ी होती है, और जब कांग्रेस अंदर बोलती है तो अखिलेश जी बाहर खड़े होते हैं संभल के मुद्दे पे।
हम्म
मेरी एक बात समझ से परे है कि आडवाणी के भारत में काम करने से और संभल में सर्वे होने से भारत का संविधान कैसे बदल जाएगा। भारत दुनिया का इकलौता ऐसा देश है जहां मस्जिदों की सुरक्षा के लिए 1991 में प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट बनाया गया और मंदिरों के अतिक्रमण के लिए 1995 में वक्फ बोर्ड बनाया गया।
हम्म हम्म
दुनिया का एकमात्र देश,
वक्फ बोर्ड बनाया नहीं गया, वक्फ बोर्ड पहले
दुनिया का एकमात्र देश स्पेन है जिसने आताताई इस्लामिक को द्वारा तोड़े गए चर्च को बना के मस्जिद बनाए जाने को उसने तोड़ा और फिर से उसको चर्च का रूप दिया। भारत में इससे धर्मनिरपेक्षता को खतरा कहाँ आ रहा है ये मेरी समझ में नहीं आ रहा। संविधान कहाँ बदल रहा। इंडी गठबंधन के अंदर जो क्षेत्रीय दल हैं उनके मन में एक डर पैदा हो गया है। डर ये पैदा हो गया है कि लोकसभा चुनाव में जिस तरीके से दलित और मुस्लिम वोट कांग्रेस के साथ जुड़ा है, उन्हें ये लग रहा है कि विधानसभा चुनाव में यदि वही सिस्टम रहा तो हमारा अस्तित्व खतरे में पड़ जाएगा। क्योंकि जो भी क्षेत्रीय दल है, समाजवादी पार्टी, तृणमूल, आरजेडी, ये मूल दल हैं आपके इंडी गठबंधन के, और इन तीनों का आधार है मुस्लिम वोट। लोकसभा चुनाव में राहुल जी के कारण या भारतीय जनता पार्टी के विरोध के कारण मुस्लिम समाज कांग्रेस के साथ गया और उसका नतीजा ये हुआ कि पहले चुनाव में 99 सीटें और उपचुनाव में एक सीट मिला के आज कांग्रेस के पास 100 सीटें हैं। अब लगातार विधानसभा का चुनाव होना है, दिल्ली में होना है, बिहार में होना है, यूपी में होना है, बंगाल में होना है, और इन सभी जगहों पे जो क्षेत्रीय दल है उनका मूल आधार है मुस्लिम वोट। उनको लग रहा है यदि कांग्रेस के साथ हम मिल के लड़े और कांग्रेस को यदि हमें सीटें देनी पड़ी तो भविष्य में यदि दलित और मुसलमान वोट कांग्रेस के साथ गया तो हम किस आधार पर खड़े होंगे। यही डर जो है लगातार इंडी गठबंधन के क्षेत्रीय दलों को डरा रहा। जहां तक ममता बनर्जी की बात है तो पिछले 2023 में जब इंडी गठबंधन बना तब से देखिए कि जब जब मंच सजा वो आती है और मंच हिला देती है, और मंच हिलाते ही एक दल नीचे उतर जाता है। नीतीश कुमार को संयोजक बनाने की बात आई, आके उन्होंने मंच हिलाया, नीतीश कुमार जी नीचे उतर गए। फिर शरद पवार जी कहे कि हम संयोजक बनेंगे, वो आके मंच हिलाई, शरद पवार जी नीचे उतर गए। तो इस तरीके से जब जब उनको लगा कि इंडी गठबंधन एक साथ मंच में आ रहा है, वो आके मंच हिला देती है और एक दल उतर जाता है। अब वो लोकसभा चुनाव के बाद फिर मंच हिलाई और उसके बाद क्षेत्रीय दल सारे एक साथ हो गए और कांग्रेस मंच पे अकेले खड़ी दिख रही। तो ममता बनर्जी हमेशा से ही हाईजेक करती रही है इंडी गठबंधन को, और आज भी वो यही कर रही है।
अवधेश जी,
इंडी तो गठबंधन हुआ ही नहीं। अब आप एनडीए से विनोद जी ने तुलना कर दी है। हम सब लोग एक कल्पना करते हैं, इमेजिन करते हैं कि एक गठबंधन है, इसलिए उस कसौटी पर उसको कसते हैं। देखिए, किसी भी गठबंधन में जब कोई एक विजनरी नेता होता है, कुछ सीरियस लोग होते हैं, वो गठबंधन के बीच बात रखते हैं, लगता है कि ये सीरियस है, तो धीरे धीरे उनके हाथ में नेतृत्व सिमट जाता है। सिमटता क्या है, लोग मान लेते हैं अपने आप भी, घोषणा नहीं हो कि इनकी बात मान लिया जाए। INDIA की समस्या यह है कि उसमें इस समय ऐसा कोई नेता नहीं है जिसकी विश्वसनीयता हो, जिसके दृष्टि पर सबको का सम्मान हो कि इनके पास बड़ा बड़ा राजनीति को, देश की बड़ी दृष्टि है, लंबे संघर्ष करने की नरेंद्र मोदी सरकार के खिलाफ।
तो वो दूसरी स्थिति नहीं है। तीसरा यह है कि सबका एक दूसरे पर विश्वास भी नहीं है, माने उतना आपस में बैठ करके इस प्रकार से बातचीत नहीं कि इनका एक विश्वास हो। तो बेसिक जहां होता है कि आपस में थोड़ा विश्वास होना, मतभेद रहते हुए एक दूसरे के प्रति सम्मान होना, और उसमें फिर आता है कि भाई ये जो बोलेंगे वो गठबंधन के हित में होगा, केवल पर्सनल दल के लिए ही नहीं बोलेंगे। इसका INDI रहा है, उसको जरा अपने कटाक्ष में जो है राकेश जी ने बड़े शानदार तरीके से बोल दिया है। अब इस समय की परिस्थिति यह है कि एनडी गठबंधन में एक जो पहले एक दौर खत्म हो गया था, नरेंद्र मोदी जी के आने के पहले भारत में यह था कि अगर मुस्लिम वोट किसी को नहीं मिलेगा तो उसको लोकसभा में बहुमत नहीं आ सकता है। नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में दो चुनाव ने इस मिथ को तोड़ दिया था। उसके बाद जो इस समय इंडी गठबंधन के सदस्य उनको हिंदू वोट के लिए होड़ लगी थी, कोई चंडी पाठ करता था, कोई जनेऊ लगाता था, बड़ी बड़ी यात्राएं लोग करने लगे थे। लेकिन उसमें बहुत सफलता न मिलने पर लगा कि भाई हमारा तो मुस्लिम वोट भी कट गया। तो जिसको हम तुष्टिकरण कहते थे, दुर्भाग्य से तुष्टिकरण की तो फिर भी एक सीमा थी। इस समय के इंडी के जो INDI की जो पॉलिटिक्स है वो मुस्लिम तुष्टिकरण नहीं, मुस्लिम फंडामेंटलिज्म को प्रोत्साहित समर्थित करने वाली हो गई, क्योंकि जो आक्रामक होकर कुछ बोल रहे हैं, मुसलमानों में एक बहुत बड़ा वर्ग है जो उस ढंग से फंडामेंटलिस्ट नहीं है, वो लिबरल है, उसकी कहीं आवाज नहीं उठाना, जो लोग कुछ भी बोल रहे हैं उसका समर्थन कर देना कि मस्जिदें तोड़ी जा रही है, छीने जा रहे हैं, मतलब एक मस्जिद कोई टूटा हो तो कोई बता दे, बिना इस देश में वर्तमान कानून और न्यायालय के रहते हुए हो सकता है क्या? तो उसमें भी एक होड़ लग गई है मुस्लिम वोटों की, और उसमें फंडामेंटलिज्म को बढ़ावा दिया जा रहा है। यह बहुत खतरनाक है कि मुसलमानों के बीच जो देश के हित में बाकी आवाज है वो उसमें कमजोर हो रहा है। जो फोर्थ INDIA का ये हो रहा है कि हर स्तर पर से, देखिए विपक्ष का काम केवल विरोधी करना नहीं होता है, वो कोई भी पार्टी हो, चाहे BJP रही हो, देश के आप विपक्ष हो, देश के हित में कहीं आवश्यक हो तो मिलजुल के भी बात हो सकती है। धीरे धीरे ऐसी स्थिति पैदा हो गई है कि विपक्ष में कोई एक नेता नहीं रहा जो बीच बचाव करके देश के हितों पर या सरकार की ओर से भी आए तो बात हो करके कि उसको इसको सही रास्ते पर ला सके। अब अगर विपक्ष के नेता को सदन में कहना पड़ रहा है कि राज्यसभा के सभापति को कि आप जब हमारा सम्मान नहीं करते हैं तो हम आपका सम्मान क्यों करें, आपके कमरे में क्यों मिलने आए जब कमरे में बुला के अपमान करते हैं। ये जो भयावह परिस्थिति पैदा हुई है ये बहुत सोचनीय है कि इसका रास्ता कैसे निकलेगा।
देखिए, हमेशा पिछले कुछ वर्षों से विपक्ष पे को कटघरे में खड़ा किया जाता है। ये मतलब एक प्रवृत्ति आ गई, विपक्ष से सवाल पूछो, सत्ता पक्ष से मत पूछो, विपक्ष से पूछो सवाल। कि देश हित में विपक्ष सरकार का साथ नहीं देता है। जब 1 2 3 न्यूक्लियर डील हो रही थी तो सरकार को गिराने की साजिश की थी विपक्ष ने, वो देश हित नहीं था 2008 में।
पूरा विपक्ष और लेफ्ट मिल करके मनमोहन सिंह की सरकार गिरा रहे थे। आज वही न्यूक्लियर डील आपको जो है न्यूक्लियर क्लब को मेंबरशिप दिलाई उसने। तो
बचाया था।
नहीं, लेफ्ट ने बचाया नहीं था, लेफ्ट ने तो गिराया, समर्थन वापस लिया था।
सपा ने उस समय।
सपा ने बचाया था, सपा ने बचाया, लेफ्ट ने समर्थन वापस लिया था, तभी तो सरकार खतरे में आई थी।
हाँ ठीक है,
और BJP, बीएसपी, लेफ्ट ये एक होकर के सरकार के खिलाफ मतदान कर रहे थे। तो ये कहना कि मौजूदा विपक्ष जो है वो देश हित के खिलाफ है, वो बाकी इसके पहले के विपक्ष बड़ा देश हित में था, ये मतलब मुझे लगता है कि एक तरफा है कई बार।
ठीक है, वो एक लंबी चर्चा का विषय है।
हाँ, एक 1971 का उदाहरण है जब अटल जी ने समर्थन किया था, वो वक्त अगर कभी आएगा तो मौजूदा विपक्ष भी समर्थन करेगा, करना भी चाहिए अगर है ऐसी कोई स्थिति आती है।
ठीक है, एक आखिरी टिप्पणी जयदीप जी आपकी, क्योंकि सबकी बात हो चुकी है।
देखिए, संविधान पर हमारी बात हो गई और उसी में चूंकि विपक्ष की उपस्थिति की बात हुई है, इसलिए विपक्षी गठबंधन की भी बात आई है।
हाँ,
जब ये गठबंधन बना था तब से लेकर भी हमारे खबरों के खिलाड़ी के शो में लगातार क्या बात हुई कि दरार ही दरार है, दीवार है ही नहीं।
इस पर चर्चा होती है।
रामकृपाल जी का बड़ा मशहूर था और वो चर्चा में भी रहा पूरे चुनाव के दौरान कि दीवार दिखे तो दरार बताऊं, दीवार ही नहीं है तो दरार की चर्चा कहां से करूं। बंबई में अलग तस्वीर, पटना में अलग तस्वीर, बेंगलोर में अलग तस्वीर, हर तस्वीर में पूरे समीकरण ही बदल जा रहे हैं। अब नीचे से मंच कौन हिला रहा था ये तो राकेश जी ने बताया है। लेकिन मूल मुद्दा ये है कि उन सारी दरारों के बावजूद इन अलग अलग टापुओं को जोड़ने वाला एक घोल मिल गया था बीच चुनाव में ही, जाने या अनजाने। संविधान बदल देंगे का जो नारा था ना, उसकी शक्ति ने इन लोगों को एकदम से चुंबक की तरह जोड़ दिया और उनको लगा कि यूरेका यूरेका कुछ मिल गया है। ये रणनीतिक तौर पर तो बहुत सारी चीजें तय हुई होंगी, लेकिन ये हो गया और परिणाम जैसे आए उसके बाद इसका उत्साह और बढ़ गया। लेकिन उसके बाद उस चुंबक से सबको जोड़े रखकर कोई रणनीति बनाने की बजाय सब अपने स्वार्थ में लग गए, तो उस चुंबक की शक्ति खत्म हो गई। सबसे बड़ी दिक्कतें वहां हुई जब उसकी ताकत का अंदाजा जरूरत से ज्यादा लगा लिया गया। राहुल गांधी नेता प्रतिपक्ष बन गए, लेकिन चुनाव के बाद वो लगातार मंच पर क्या कह रहे थे, हमने नरेंद्र मोदी को तोड़ दिया, हमने उनको साइकोलॉजिकली डिप्रेस कर दिया, हमने उनको साइकोलॉजिकली डाउन कर दिया। मुझे लगता है ये जो व्यक्तिगत प्रहार था, इसको जनता ने, समाज ने, जिन लोगों ने BJP को किसी न किसी कारण से गुस्से में कोई भी संविधान बदल देंगे की वजह से ही सही वोट नहीं भी दिया होगा, तो वो लोगों ने इनको इसको बहुत पॉजिटिवली नहीं लिया है, ये तथ्य है। और जब इसका पूरा जो तिलिस्म था वो हरियाणा में टूटा और फिर पूरा विघटित हो गया महाराष्ट्र में, तो उसके बाद तो ये टूटन दिखाई देनी स्वाभाविक थी कि वो टूटन ही थी शुरू से। एक घोल था, संविधान बदल देगा नारा, जो उनको ऐसा लगा कि अचानक से जादुई चिराग मिल गया है, कोई चाबी मिल गई है, जिससे अभी हम पिछले 10 सालों से जो करना चाह रहे थे वो नहीं हो पाया, वो अचानक होने लगा। जब देखा कि उसका तिलिस्म का प्रभाव, तिलिस्म तो होता ही टूटने के लिए, वो टूट गया। जब टूट गया तो बिखराव दिखना स्वाभाविक है और वही दिखाई भी दे रहा है।
आपकी क्या राय है, आप भी कमेंट बॉक्स में आकर जरूर बताइएगा और अपने सवाल जरूर छोड़कर जाइएगा ताकि अगले कार्यक्रम में हम उसको उठा सकें। और amarujala.com पर बने रहिएगा। धन्यवाद।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। 8 मिलियन प्लस सब्सक्राइबर, आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।